माधिरे ले चलरे महिया माधिरे ले राम करे असा माधिरे ले चलरे महिया माधिरे ले राम करे असा कहां किनारा भगसागर का कोई जाने ना चल तेरे ये नाथी जिवन है रुखना मौत का नाम के सया नाया राम करे असाथ माधिरे ले राम करे असाथ माधिरे ले राम करे असाथ राम करे असाथ जोड़े बहुर देवर जी कचैरी से आगाई लेकिन बड़े भाईया क्यों नहीं आये गोवर्दन दादु यहां किरतन है न जहां भी किरतन हूँ वही बड़े भाईया हाजिर मुझे अच्छा नहीं लगता चल बूड़ी दादी पढ़ने चल शाम के वक्स फिर कहां गई थी? घर में जरा भी पाउन इतले नहीं दिकते जाओ हाथ उंदोने के लिए पानी लाओ लाती खोलता हूँ खोलता हूँ दर्वादा बन करके क्या करें करूँगा क्या अब भगवान का नाम ले रहा था पिचु भाईया ओ पिचु भाईया देखो तो इस वक कौन बुका रहा है पिचु भाईया पिचु भाईया है क्यूँ? उस महले में कलु का बाब मर गया है और घाट पे जाने के लिए कोई नहीं है इतने निलू भईया ने बुलाया है वो तो घर में नहीं है छी छी शाम के वक्त तुमने मुझसे जूट बुलवाय ओफ बड़ी आयो धिस्टर की नानी अरी पती के लिए जूट बोलने में पाप नहीं पुन होता है पुन लेकिन बड़े भईया ने बुलवा भीजा था बुलवा भीजा था उनके बुलवाते ही मैं चला जाओ दिन भर के चैरी में कलम भिषने के बाद ये सब कुछ मुझसे नहीं होगा ये बाते तो बड़े भईया जैसे बेकार आदमे को अच्छी लगती है कहीं कीर्तन कहीं कोई मरा किसी को हैजा किसी को कुछ इसलिए तो गावाले उन्हें देवता की तरह पूछते हैं फिर जमान से लाती है क्या कहते हो सुभा के निकले हुए सीधे घर ना लोटकर इस वक घाट पर चले गए क्या करते विचारे, खितला मया के दया हुई थी मुर्दे के साथ जाने के लिए कोई राजी ना हुआ इसलिए निलू भाईया अच्छा ठैरो, मैं अभी धोती लाती हुए वे, क्या करी हो कुनुक? सवाल लगा रही है अच्छा यह लो, उन्हें जल्दी खर लोटने के लिए कहते ना अच्छा भावी, वो भाईया की धोती क्यों ले गया? हर बात तो सबत लानी होगी बड़ी बहु, चावल बग गए है चल मैं आती हूँ राच्चे रहो अच्छा, तुम्लु भाईया में चलता हूँ कुर्षा ना हम। कौन? ओ अ तू हम। अच्छा विराज तुम्हारी याकव तो मारी नहीं गई क्यू? इस तरह दर्वाजा खोल कर सो रही थी अगर चोरी हो जाती तो यहां कौन से अनमोल चीज धरी है जो चोरी हो जाती क्यों तुम जो हो चोर यह चोंसली मुझे पूछते हूँ मेरी अकल को क्या हो गया है मैं पूछते हूँ तुम्हारी अकल को क्या हुआ वा, मैंने क्या किया? कीरतन में जा रहा हूं कहकर, वहीं इस सुभा के निकले हुए और अब इतनी रात के अमुर्दे जला कर लोटे हूं आखिर ऐसा करने से ये शरीर कब तक चिकेगा? आप चलो चलो कर खाना खालो, बहुत रात पेसे ये हस क्या रहे हूं? मैं हसका रहा हूं हस रही हो और क्या रहे हो हसका रहा हूं? तुम भी अजीब हो, मैं कहा हस रहा हूं? देखो तुम्हारी आंखे हम्, आज फिर तुमने भांग पी है मानती हूं मूर्दे जलाने दूसरों का भाला करना है लेकिन उसके साथ ये सब क्या? शम्मू ने अजे तुम भांग बनाई दी और सम्ति कहा क्या कहने से ये पी लेनी होगी? और मैं जो रोज-रोज मना करती हूं उसका कुछ नहीं मैं सच कहती हूं, अगर आप तुमने कभी भांग पी तुम आपना सर पटक पटक कर मर जाओंगी, हां जब भी बिगड़ती है, तब भी खुबसूरत लगती है हाँ मैं पुनिस मुझी दीख मनमाही पी अभी योग समदुख जगनाही असकहिसिया रघुपती पदलागी बोलिवचन प्रेमरस पागी प्राणनाथ करुनायतन, सुन्दर सुखद सुजान तुम बिनरघुकुलकुमुद बिधु, सुरपुरनरकसवान सियावर राम चंद्र की जय, भवन सुतहनु मान की जय मातु पिता भगिनी प्रिय भाई प्रिय परिवार सुरिद समुदाई क्या हुआ रे पुन्नो, तेरी आँखों में आँसू? भाई ने मिले घाल मसल दिये और मझे कानी कहा तुझे कानी कहा? ऐसी हिर्नी जैसी दो आखे होते हुए तुझे जो कानी कहती है वो खुद कानी है लेकिन घाल क्यों मसल दिये? जूट मूट जूट मूट? अच्छा, चल मैं देखता हूँ पीतु, आज इसनी जल्ली जा रहे हो? हाँ भाईया, वकीर सहाब ने घर पर बुलाया है विराज, विराज ओ, मूझेली शिकायत करने गई थी क्यों ना जाए? तुमने जो इसे कानी कह दिया वो सरासा जूट है लेकिन गाल क्यों मसल दिये मसलूंगी नहीं, इतनी बड़ी हो गई बिच्छाने से उठते ही, बिना मूँ हाथ भोशाले में घुचकर बच्रे को खोल दिया अब मूँ बाय देखती रही आज एक भून दूद नहीं मिला, इसे तो पीतना चाहिए नहीं, सुंदरी को गवाले की यहां भेजना चाहिए अच्छा बहन, बच्छडे को तुमने क्यों खोल दिया यह काम तो तु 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 जा चुका है नहीं, नहीं, इस धूब में जाने के कहीं शुरूरत नहीं चाहिए तु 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 नहा कराओ चल पुन्नो, तुझे आज पैरना सिखाओं, चल यह क्या, दूद क्यों इलग रखती है? आज दूद नहीं पियोंगा क्यों नहीं पियोंगे? आज तु मैने कुछ जयादा नहीं पकाया वा, इतना सब कुछ पकाया इतना क्या, हेर फेर कर कभी ये कभी वो खाली सागपाट से क्या मर्द खा सकते है? क्यों रही, तू खा चोगी? हाँ, और दूद? यह देखो अच्छा, जहाद धोकर अपनी छोटी भावे से मिठाए मांगे तुमने सब दूद नहीं पिया? उफ, पी तो रहा हूँ हसते क्या हो, मेरी देह में आग लग जाती है दिन दिन तुमारी खुराग घटती जाती है इसका भी ध्यान है देखो तो जरा हड़ी हड़ी निकल आई है देखा है, मेरी वजाए तुही पी लिया कर क्या पंगी जमारों की तरह दूदगार करती हो? याद नहीं रहता है विराज बच्पन की आदत ठहरी वह जाती नहीं कितनी बच्पन में हमारी शादी हुई थी कितने देखे तुम्हारे कान उमेठे हैं, याद है? याद नहीं, खूब याद है मुझे छोटी पाकर तुमने क्या कमत्या चारती है आज भी वह सब बात ही याद है मगर मैं तभी से तुझे प्यार करता था ये लो अरे बापे, अब इतनी मिछाई? नहीं, अब और माई कुछ नहीं खा सकता खाना ही होगा तुम्हारे इस खिलाने के जुम के मारे तो जी चाहता है किसी बन में चला जाओ हाँ भीया, मैं भी तुम्हारे साथ बन चलूँगी मुझ पर भी भावी खाने के लिए बड़ा जन करती है चुप रहे है मुझ ली, खाएगी नहीं तो जीएगी कैसे ससुराल में जाएगी तो पता लगेगा फिर भावी याद आएगी नहीं विराद, अब उससे खाया नहीं जाता शाद इस वक्त खाकर अच्छा नहीं किया सुबहे से तबियत कुछ ठीक नहीं तबियत ठीक नहीं है, पहले तो नहीं बतलाया अरे, तुम्हारा बदन तो गरम है अच्छा रहने दो, हाथ दोलो, मगर आज बाहर नहीं बैठना चुप चाप अपने कमरे में जा लेटो पुन्नो, जाता तो उपने बड़े भईया कब इस्तर लगा दे बुखार जियादा मालूम होता है, मैं घर जाकर दवा भेज़ देता हूँ वैची, कैसी हालते भईया की? इस वस्त मैं कुछ नहीं कह सकता गाव में जो बीमारी फेदी हुई है, उससे जरा हुश्यारी रहना चाहिए सुना, वैची क्या कहते है? अब हर वक्त मिदर फदक फदक कर मताना चुपी रहो, कहीं उस तुन न ले फुन्न, जा तो जाकर खाना खाले, अपनी छूटी भावी से कह दे, वो सब भी खाले मैं आज खाना नहीं खाँगी, तुम क्यों नहीं खाँगे भावी हर बाद तुझे बत्ला नहीं होगी, चुपाँ भगवान मेरी लाज रखना, उन्हें चल्दी अच्छा करते हैं नहीं, आज बखाद नहीं, जाओं जाकर नहायां अज इतनी सुभा नहाने जा रही हो? जानते नहीं भावी ने कुछ भी नहीं खाया पिया, आज सुभा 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 जान करके पंचानन बाबा कियां पूजा चड़ा कर तभभा भी खाएगी चुप रहा है पुर्णो, बूरी दादी की तरह बाते नहीं बना ये क्या, तुमने तीन दिन से खाया नहीं ये तुम्हारे पागलपन नहीं तौर किया नहीं, पागलपन नहीं अगर तु मौरत होखर जनम लेते, तब समझते कि ऐसे दिनों में पती को बुखार आने पर स्थ्री के दिल पर क्या घुजरती है पुन्हो, अगर तु पूजा चड़ाने जाना चाहती है तु जल्दी से जाकर नहाली जाती हूं और सुन, अपने भईया के लिए देवदा से अच्छी तरह प्रासना करना अच्छा वह खूब करेगी, बलकि तुमसे अच्छी तरह यह न समझो, चाहे माँ हो चाहे बहन लेकिन स्थ्री के लिए अपने पती से पढ़कर और कोई नहीं होता बड़ी बहू, तुलसी वैजी किया जाएगी क्या? ने-ने, कोई जूरत नहीं, अब मुझे बुखार नहीं है तुमने मुझे जूट-मूट बीमार बना रखा है, आज मैं भात खाओंगा भात नहीं, पुलाओ खाओगे जो वैजी कहेंग, वही खाना होगा सुन्दरी, जा तुलसी को भेहते, अच्छा भाईया भाभी ने कहा है, तुम अंदर जाकर आराम करो बखार किपा, आज तुमने खाना खाया है बाहर ग्यादा देजबैशी से, तब बेग फिर खराब हो जाएगी अच्छा तु जा, मैं आता निलू भाईया, निलू भाईया एक बार अपने चर्णों की धूर दो, तो सायद मेरा कैलास बढ़ दिया क्या हुआ उते? दो दिन से बेहोस पड़ा है, करीब पिकर जन लिया है, निलू भाईया कुछ भी समझ में नहीं आता कि क्या करना चाहिए गामभालों के जो सितला में यहने दया की है, कोई दवा दी? दवा क्या चुन? दवा से ज्यादा विस्वास, तुम्हारे चर्णों की धूर पर है अरे यह क्या चलो है, ठोड़ ठोड़ मोती मेरी टबियत ठीक नहीं, फिर भी मैं कोशिश करूँगा कोशिश नहीं देवसा, तुम्हें चलना ही होगा तुम्ही तो मगरी होगा, एक सारा होगा अच्छा तु इस वक जाम होती, मैं बाद में आऊंगा अच्या देवसा तया, तुम अभी तक यही बैठे हो पुन्हो, एक काम करेगी क्या काम भया? जाना चुक्के से मेरी छट्टी लेया इस धूप में तुम बाहर जाओगे? आज चुपा इस दे, तेरी भावी ने सूल लिया तो पैस जाना मेरी अच्छी बैन, तेरी छट्टी चुक्के से लेया अरी भावी, सुच्छ नहीं होगा भावी तुम्हारे कमरे की तरफ मुखिये बैची खा रही है अगर देख लिया तो हड़ी पसली न बचेगी किसे चिछी लिख रही हो विदाज? मामा को तुम्हारे बीमारी की खबर पाकर बहुत बेचैन हो रहे थे इसने दिनों तुम वक्ती नहीं मिला आज उनी को लिख रही ही कि तुम अच्छे हो गएगा एक बात मानोगी बिराज? क्या बात है? अगर मानो तो कब मानने लाइक होगी तुजरूर मानने नहीं तुम नहीं मानोगी कहने से कोई फायदा नहीं अच्छा तुम बताओ मैं मानने कुछ दे पहले मोती मेरे पाउं पकड रो रो कर कहने लगा कैलाश को दो रोज से बुखा रही है उसे विश्वास है कि मेरे जाते ही उसका बेटा अच्छा हो जाएगा ये रोगी शरीर लेकर जाओगे क्या करूँ वचन जो दे चुका हो तुमने क्यों बचन दिया तुम समझो तुम्हारा जीवन सिर्फ तुम्हारा ही है इसमें और किसी को कहने का कुछ हग नहीं तुम जो जी में आई कर सकते हो उसका रोना देखकर तुमने उसका रोना तो देखा लेकिन इस दुनिया में मेरा रोना देखने वाला भी कोई है तुम कहीं नहीं जाओगे ये क्या कर रही है विराज विराज आँ अई अपनला पुनुन्य सुन सुन तिरी भाबी कहा है शयाद पड़ोस में गई होगे पड़ोस में गई होगे जरा कुंडी तो खोल भाबी ने लगाई नहीं बाबा मुझसे नहीं होगा सुन बहुति से कह चुका हूँ नहीं जाने से जूटा बनूँगः अच्छा खोलती हूँ, पर भावी से न कहना भया जल्दी लौटना हाँ हाँ, जल्दी लौट आउंगा अरे, ये दरौजा किस नहीं खुला? जरूर ये अपन्नों का काम है कुंडी तूने ही खुली थी नहीं भावी भाग कर जाएगी का, चल्दी चल अंदर चल्द मेरा क्या कुस हूँ, भया ने कहा भया ने कहा था, चल्दर जिसकर तूने खोल दिया, उस तरह भया के बदल लाव, तू बंदर मैंने इतना मना किया, फिर भी चली गए नेलू बली आगे आओ जिसकर आओ जिसकर आओ केलाश की माँ, अब ड़ने की कोई बात ने दो दिन चे यह पड़ा हुआ है चिंता ना करो, अच्छा हो जाएगा तूलसी, यह तरकालेशों सोई खर में रखते, मैं तूलसी को हाज भेज़ते हूँ मेरे मन भुला भुला कहें दोले प्रभु संग फ्रीत लगाले प्रभु बिन कौन समाले जीवन की यह तो किसी नईयां कर दे राम हावाले मेरे मन भुला भुला कहें दोले प्रभु संग फ्रीत लगाले प्रभु बिन कौन समाले जीवन की यह तो किसी नईयां कर दे राम हावाले जीवन एक बार मिले हैं यह फूल एक बार खिले हैं जो पल जाए फिर नाए जो पल जाए फिर नाए काहें जल्म गवाए रे हरी का नाम दे आले जीवन की यह तो किसी नईयां कर दे राम हावाले ये सुरज चांद सारे ये रंग रंगिले पंशुर पखेरू प्यारे प्यारे रंगिले पंशुर पखेरू गोरे कारे प्यारे प्यारे ये सुरज चांद सारी जगत के ये नर नारी प्रभू की है महमा सारी जगत के ये नर नारी प्रभू की है महमा सारी सब को वो चाहे, सब में सामाए, सब को वो चाहे, सब में सामाए, फिर भी नजर ना आए मेरे प्रभु के खेल नीरा ले, जीवन की ये चोटी सी नया, कर दे राम हावाले, मेरे मन भुला भुला काहे दोले, प्रभु संग प्रित लगा ले, प्रभु बिन कौन समाले जीवन की ये चोटी सी नया, कर दे राम हावाले अभी पुन्नो रही, इतनी बड़ी होगी, मगर बसपना नहीं गया, दिन राख या पाख में ये लदी के किनारे फाग की किसी है अभी उसकी उमरी क्या है तुम तो उसको बस चीजी समझते हो, जानते हो फाग उनमें पन्नमा खतम करके सोलों में कदम रखती है अच्य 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 जरा उसे बुलाओ, मेरी पुजा खतम होगे आपी पुलाओ पुन्नो अरियो पुन्नो नदी पुन्ना दी जरा या मख्ली आए आइसे बोलो नहीं तो मचली भाग जाएंगे अच्य तुम यहां मचली पतर रही हो और मैं तुम्हें सारा गांप हो जाएंगे धर मचली तरह पतर रही हूँ चलो घर चलो, हमारी भावी बुला रही है क्योंगी तुम रिया के सुपा ख़़ी होगी हाँ भावी तुमने मुझे बुलाया? हाँ, कहां गई थी? अरे, यह कपड़े कैसे बिगाए? नदी में वहां क्या कर रही थी? पता, कर क्या रही थी? मचली पकड़ रही थी हम् सब ही यह कपड़े भी गोकर आई है मैं कहती हूँ, तेरी उमर घट रही है या बढ़ रही है यू नाचते पैसे तुझे शर्म नहीं आती? जैसा भाई वैसी बहन क्यूं भाई ने क्या अपरात गया? तुम इने तो लाट पैसों से इतना बिगाड़ा है आज नहीं कल इसके शादी होगी अगर अभी से ना समझी तो ससुरार में जाकर दुख उठाएगी हाँ शादी के बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा विराज अरे हाँ, नंदनपुर वाले फुन्नों को देख कहे थे उन्होंने कोई ख़बर दी? जाते वक्त तो कह गयते लड़की पसंद है लेकिन अभी तक तो कोई ख़बर नहीं दी गरत हमारी है, तुम ही कोई एक पार जाना चाहिए हाँ, कल तक अगर कोई ख़बर नहीं आई तो मैं खुद ही चला जाओंगा मेरी बहन है इसलिए नहीं कह रहा हो बिश्किश्वर बाबु सच्मुची वो रूपबती है लेकिन भई आजकल रूप के साथ साथ रुपया भी देखा जाता है हाहाहा साफ साफ बताइए के नकत कितना देंगे हमारी हालत तो आप से चिपी नहीं फिर भी हमसे जितना हो सकेगा देंगे लड़के को देखते हुए तो हम लोगों की मांग कुछ भी नहीं सिर्फ एक हजार तेया नकत रख तोले सुना और बाकी दान वग़र तो आप मदेंगे ही ठीक है हरी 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 मेरी पूरी बात तब भी खत्मी नहीं है आप तो जानते ही हैं के मेरा लग़र डाफ नहीं परता है पूरे चार बरस से उसका बदाश कर रहा हूँ लेकिन भईया अब मुझसे नहीं होता बाकी दो बरस का खत्चा अब आप ही कोगे नहीं होता लेकिन ये ये तो बहुत बड़ा खत्चा है मेरे लिए बहुत मुश्किल है तब तो मेरे लिए भी बात पत्ची करने मुश्किल है ठीक है, हमारे बस के बाहर होते हुये भी हमने आपकी बात मानने हमारी एक ही बहन है जैसे भी हो उसे SubK 앞에 रखेंगे अच्छे नमस्ते अब tu ही बता किया चरूँ इसने दिन तो देखा लेकिन ऐसा लड़का ऐसा घर कहीं मिला तो क्या उनकी हर मांग पूरी कभी होगी आखर इसना रुपया आएगा कहा से सोने के जेवराद तो माही पुर्नों के लिए छोड़ गई थी अब रही नगद रुपयी की बात तो मैंने सोचा है कि सोना कूर की दर्श दिखा दमीन रहें रहें दखेंगा क्यूं रहे चुप क्यूं है बोलता क्यूं नहीं आप तेरी राइ भी तो सुनों मैं सोचकर जवाब दूँगा जबान जो दे दी है जबान क्यों थी? आखर मुस्से भी तो राय लेनी चाहिए थी ये रहे निलामबन बात क्या है? आप लोग सब सुब़ सुभी किसे? इतामबर हम लोगों को बुला लाया इसका कुछ में कुछ बंदोबस करना होगा बंदोबस? कैसा बंदोबस? इतामबर अब बोलो ना बोलना आप बोलता तू नहीं समझ गया खुछ कहते उसे शर्म आती है कुछ भी हो निलामबर आखिर बड़ा है बात ये है निलामबर इतामबर कह रहा था के तुम्हारे साथ उसकी नहीं पढ़ती इसलिए वो चाहता है के जमीन जायदाज का बटवारा हो जाए क्या कहा? मेरे साथ उसकी नहीं पढ़ती तू अंदर जाए तुने ये बात कही है पहिमान, तेरी इतनी हुम्हा एक माँ की सल्तान और उनमें ना बनेगी आई अंदर फिर कभी जो तुने ऐसा कहा तो तरी जुबान घेच रूँगा हाँ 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 ये तो सरा सरे न्याय है जमार पने से तुम जीत नहीं सकते तुम बढ़ा हो गया, बालिक हो गया अब अगर वो अलग होना चाहता है तो तुम उसे क्यों रोकते हों? हाँ हाँ, रोकूंगा, हजार बार रोकूंगा हमारे नीजी मामनात में आप लोगो बोलने का क्या हाँ है जाए, आप लोग यांसे चले जाए अपने भाई से जो कुछ टाय करना है वो मैं खुद ही करूंगा वाँ, हम लोगों क्या लाल पिर यांसे लिखा रहे हो हमने क्या दोश्किया, जाने को कहके हो तो चले जाएंगा हाँ, जाए, अब ही चले जाए चलो बेचलो अब बोला भागे, क्या चाहता है मुझके अलग होना चाहता है क्यों, उन्हें सोचा मैं कुछ समझा ही नहीं भाजी, बैमान, नीज बहन की शादी में मदद करनी होगी इसलिए तु अलग होना चाहता है मैं अभी से बाठ डूँगा जब मैंने जुबान द है, तो बहन की शाधी मैं było अकली ही करूंगा तु जैसे न wannalar, इसलिए इसलिए अलग होनार, अलग होनार ऐ आदो कर दो यह बात मेरे दिमाद में नहीं आती दिराने, कि एक सगा भाई बहन की शादी में रुपए दिने के तर्स अलग हो रहा है, मैंने तो उसी के भरसों में जुबान दी थी, अब मैं अकेले क्या करूँ? तुम चिंता ना करो, मा मर्ते समें पुन्नो को तुम्हारे हाथ हो सौम गई थी, अब उसी पुन्नो की भलाई के लिए तुमने जो कुछ भी किया, ठीक किया, मा सर्क से तुम्हे आशिर बाते की, अब जेवरात बेज कर, जमीन रहन रख कर, जैसे भी हो अपने कटबे का पा कि यहां जाकर देखूंगों क्या करते हैं यह तुम कैसे क्या होता है, तुम दोनों भाई अलग हो गया, जमीन जायदाद का बटवारा हो गया, अब तुम ही बदलाब कि तुम्हारे इस हिस्ते पर मैं इतना रुप्राद कैसे दे सकता हुए लेकिन फुला नाजी, मैंने ताफी के भरुसे सब्कू स्थिख किया अब अगर आप इतनी जमीन पर रुप्रेन भीजे सकते हैं तो मैं जेवर ते गिर्वी रसे के लिए ते याद हुए हरे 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 हरे, अपनी औरत के जेवर गिर्वी रखोगे इसके अलाबा तो इस चारा भी तो नहीं प्लाना जो, बहन किस हादी से करनी ही हो ठीक है, जब तुम इस तरह कह रहे हो, तु ले जाओ रुप्रा ओ, नमो बिश्वर उपाया, बिश्वस्तित्तं सहे तवे, बिश्ष्वराय, बिश्वाय, गोविंदाया, नमो नमो चोटे भीया, चोटी भादी को प्रमाई करा, वो कितना हे रूचे क्यों ना आखर बुख्याना, जाओ भगवान, मुझसे जो कुछ वा मैंने किया, अब तुम ही उसे देख, मेरी फुनों से तुरे लड़की हमेशा माबाप की धर्च पुरे ही रहती है, चल, दोली में बैखे तेरा घर आबाद रहे जारी दुलनी आजा जहां रहे तू शाद रहे तू शाद रहे एक घर उजडए एक बसे दुनिया का धंग पुराना किसका यहां ठिकाना यूही रहे गा ना जाना किसका यहां ठिकाना पर्चिन में देखो बदले क्या क्या रंग जमाना रिंचिन रिंचिन गाती आही फिरस बदर याकारी महकी डारी डारी लहकी उजड़ी हुई पुनवारी महकी डारी डारी गाती बहारों के संग आओ गीत गालो रे आओ गीत गालो दो दिन का जीवन है ये हसलो हसालो रे हसलो हसालो कोई बहारों के संग क्या दिल लगाए जी क्या दिल लगाए हस्ती है जो फिकली वोही मुर्जाए जी वोही मुर्जाए कि पल हसाए गनिया सोपर रुलाए कि अपे बहाए जी वोही मुर्जाए हरे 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 हो भोला ना जी आये बैठी इस महले में आया था सुचा तुमसे भी मेलका जाओ हरे हाँ साल भर तो हो गया मेरे रुटों का क्या किया हरे खरे मुझे कुछ दिनों की मौहलत और दीजिए भोलाना जी हर मेन्य रमेश की पढ़ाई का खर्चा भेजना होता है सो वह मैं दो मेहने भेजी नहीं सका हरे खरे खरे और इसके अलाबा आप तो अची तरह जानते है कि पिष्वी फसल को पाला मार गया यह सब रामायन मुझे सुनाने से क्या फायदा फ़या मेरे रुपयों का क्या किया वो साफ साफ है तो चुका दूंगा सब चुका दूंगा उस दिनों की मुहलत ऑठी जी मुहलत तुम्हें काफी देगा यह अब नहीं दे सकता यह आवाज कैसी तुम्हें नहीं मालूम कलकत्य के बड़े जमीदार ने नदी के उस पार को खरीद लिया हाँ ये तो मालूम है उन्ही का लड़का आज दो दिन हुए नई जमीदारी देखने आया है तुम्हारे घाट के ठीक उस पार उसका तंबू लगा हुआ है रोज इस पार शिकार खेलने आया करता है लेकिन इधर किस चीज का शिकार करता है यह तो चिलियों के शिकार का बहाना करता है मगर असल में किस चीज का शिकार करता है वो हरी ही जाने हरे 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 सुना है वो बड़ा शराबी और अयास भी है यह कौन है किस उरिलाल इसी गाउ में रहती है इसका नाम है सुन्दुरी उमर हो गई लेकिन अब भी सुन्दुरी जी, जी हाँ मुझी हाँ यह क्या तुम अभी ततना हने नहीं गए यह जिख्धी किसकी ओ इसी लिए पुन्नो को दुशारे में भेजना नहीं जाते पढ़ाई का ख़चा जब तक हो सका तुमने भेजा अब तुम्हारे बस के बाहर है तो क्या करोगी उन्नों की शादी में इतना कर्दा हो गया उसी खेबोच से दबेज़ए हो घर का खर्चा चलाना मुश्किल हो गया है उस पर हर महिने उनको रुपए भेजने होंगे उन्नों के ससुर बड़े आदमी है अगर वो अपने लड़के को पढ़ा नहीं सकते तो हम कैसे पढ़ाई सब समझता हूं विराच मगर मैंने जो शालिक राम जी के समने प्रसिक्टा किया है उसका क्या होगा कुछ में नहीं होगा शालिक राम अगर सच्चे देखता है वो हमारी तकलीफ दरूर समझेंगे अगर ऐसा करने से कोई दोशा पाप होगा उसे मैं अपने उपर लेकर जनम जनमानता टक नर्ग भोग लोगी संदरी सर अगाट पर तो जा वहाँ एक आदमी खड़ा है उससे कह दे फिर हमारी बग्या में कभी ना आए अच्छा हुआ हैos है यह जोगा कि इसना आएट है अगरिए विद्धा सब्समक करने को पाइब पर दोब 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 दोड़ा करो दोड़ाँ कि आज़ाद को यृत-जोब दोब्दोड करना सकती है दोब दूब कुछ पाम है आना जाजब तुम्हारे लिए नाव रहेगी दिल मेरा तुझ पे सदके नेना तुझ पे दिवाने जग सारा जाने बेदर दी एक तुही ना जाने ना जाने रे ना जाने रे सेयावन की बतियां मुरी रो रो भीते रतियां ना जाने रे ना जाने रे ना जाने रे कहूं तो कहा ना जाए बिन कहे रहा ना जाए कहूं तो कहा ना जाए बिन कहे रहा ना जाए को करूं है सकी मन नहीं माने रे ना जाने रे ना जाने रे ना जाने रे सारी शोफी सारी मस्ती सारे जल्वें लुटाएं तीर चलाएं नजरों ने जुल्फों ने जाल बिछाएं लेकिन जादू चला ना कोई तुझ पे किसी बहाने ना जाने रे ना जाने रे ना जाने रे सैया मन की बतियां मोरी रो रो भीते रतियां ना जाने रे ना जाने रे ना जाने रे जाने रे ना जाने रे ना जाने रे चेड़ो ना मोहे बलमा में जागी सारी रा तुम यहां अंदर बैठो मैं हुदूर को ख़वर करता हूँ मुन आने रे ना जाने रे रे तूर ंदर रे रे हुदूर है यहाथ अज़ बास नहीं है देराव बैठो शर्माती क्यों बैठो तुम्हारे मालिक का क्या नाम है निलामबर चक्रवर्ती सुबा दी ने देखा वो कौन थी वो मेरी मालकिल है अच्छा अगर में सुन्जर न होती तो क्या तब भी तुम मुझे इतना ही प्यार करती मैं तो बतन से एक सुन्दरी को ही प्यार करता है अब इस वत कैशे बतलाओ अगर तुम सुन्दर ना होती तुम मैं प्यार करता मैं बतलाती हूँ तुम क्या करती तब भी तुम मुझे इतना ही प्यार करती क्यों कर समझे? जो अन्याई है, जिसे करने से पाप होता है, वो तुम कभी नहीं कर सकते और अपनी इस त्री को प्यार ना करना, अन्याई है इसलिए मैं जानते हैं, कि अगर मैं बत्सुरित भी होती, तब भी मैं तुमसे इतना ही त्यार और दुला साथ अच्छा, क्यों सावित्री सत्यवान की कहानी सच है? शास्ती बात है सच नहीं कित्या जूट है मरे हुए स्वामी के प्राण सावित्री यम्राथ से लोटा लाए, क्यों ये भी सच है? क्यों नहीं जो सावित्र की तरह सती है, वो मरे हुए स्वामी को जुद्रूर लौटाला सकती हुँ तो फिर मेंटी लौटाला सकती हुए तू जय उनकी तरह सती है? वो ठहरे देवतार वो चाहे कुछ भी हुँ लेकिन मैं भी किसी सती से एक दिख भर भी कम सी वो सकता है, तू भी कर सके तो फिर मुझे आशिरवाद दो तुम्हारी चड़नों में सर रखकर तुम्हारी सुरत देखते देखते मेरे प्राह निकले बोलो तुमने आशिरवाद दिया अच्छा आज तुझे हो की आगया, ऐसी उल्टी-उल्टी बात ही क्यों कर रही है आज जी, फिर कभी बताओ कि माजी, ये चेल रखो इतनी तर कहां लगा देख? कोई भी तो उधार देना नहीं चाहता बड़ी मिननत खुसामसे बंसी की दुकान से लेकर आई थे माजी, पुंदरी कहां है? यूँ, पानी लेने गई माजी, तुमने कुछ ख्याल किया मुंदरी आजकर रोज लाए ना ये कपड़े पहलती है तो कहना क्या चाहती है? ये सब कुछ मुझे कहना तो नहीं चाहिए लेकिन क्या बताओं, बात कुछ ऐसी है जो तुमसे कहना पड़ रहा है सुना है, रोज राज जमीदार की ना उसे लेने आती है और वो वहाँ जाया करती है जमीदार सहाब उसे रुपए भी देते है निलंबार, ओ निलंबार अरि देख तो कौन आया है कहते तरह बावू घर में नहीं बड़े बावू घर में नहीं है घर में नहीं है नो जूट मुझे रुपया देने का भड़ा क्यों किया था बैंने जरू को Carnos में गहाता हुए अगर उसे रुपया नहीं देता मैं अब तक खामोश रहा, आखिर हमारी भी तो जरुवत है, कुना है रुपए के लिए भोलाना दावा करने जा रहा है, शाद मुझे भी वही करना पड़े, कह देना, खल फिर आऊंगा सच कहती हूँ, तुम्हारा देचा रूप तो राजा महराजा के यहाँ शोभा देता है देखती हूँ तो आजकल राजा महराजां के ख़बरे कूब रखती है, तु जिमिदार के यहाँ क्यों गई थी? हाई भैया, यह किस ने कहा कि मैं जिमिदार के हा गई थी? मैं सब जानते हूँ, बता क्यों गई थी हाई दया तुम ही बताओ, मैं क्या करती वो ठेरे गाउं के जिमिदार सिपाही बुलाने आए तो हम जैसे गरीब कैसे ना कर सकते हैं तुम कुछी भी कहो, जिमिदार सब हैं बड़े दयादू जब भी जाती हूँ, सिर्फ तुम्हारी तारीफ करते हैं तुम्हारी तकलीफ सुनकर कहने लगे अगर किछी किसम की जरूरत हो, तो मैं मदद करने के लिए तयाद हूँ और अगर रुपए एकी जादी तेभी यह मजाल की मेरे सामने से ऐसी बाते करें जादी निल करते हैं अब इस खर्मे कभी मत आना थाए दूया, मैं आध्ली पुराने जासी और इतेसी बात सा मुझे जवाब देदिया हाँ, मैं मैं तुझे जवाब देदिया जाब अब निल करते हैं नहीं, तेरे हाथ का पानी छोने से भी उनकाम होगर होगा इतनी राज तुम पानी लाने गई थी? सुन्दरी कहाँ? मैंने उस जवाब देती जवाब दे दिया अजवाब दे दिया लेकिन बताव तुमसे उस्वाब क्या होगा क्या? मैंने शक्यूषी उसे निकाल दिया निकाल कैसे दोगी? वो कितना भी दोष क्यों न करे मगर कितने दिनों की पुरानी डासी है यह भी खैल है मैंने ठीक संदर इसलिए निकाल दिया निकाल तो दिया लेकिन काम कौन करेगा तुम मैं पुलाज जूटे बर्तन दोलाओं तुम यहां से जाओ तो तुमसे तो जरा सा हजीमता करना भी मुश्किल है ऐसी बात कह दोगे जिसे सुनने से भी पाफ होता है वाँ यह भी सुनने से पाफ होता है समझ भी नहीं आता विराज तुम्हें किस से पाफ नहीं होता तुम सब समझते हो नहीं तो इतने काम होते हुए जूटे बर्तनों की बाच कभी न पैसे नहीं विराज यह ना होगा मैं तुम्हें नौकरदासलिका काम नहीं करने दूँगा सुन्दरी ने कोई कुसूर नहीं किया तुन्हें सिर्फ खर्चा बचाने के लिए उसे छुड़ा दिये बोलो ये सच है ये नहीं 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 सच नहीं उसने सच मुझी अपराद किया क्या अप्राद किया यह मैं नहीं बता सकते लेकिन विराज तुम्हें ये सब काम करते हुए देखके मुहले वाले क्या कहेंगे ओ ये सब काम करते हुँ तो तुम महले वालों को मुह नहीं दिखा सकते लेकिन बेहनोई की पढ़ाई के लिए जो रूपे लिये थे उसके लिए घरमी आकर सौसा सुना गया, बेज़त कर गया और उदर भोलानात नालिश करने की धंकी दे रहा है अब जाओ यहां से, मुझे जादा तंग ना करो दो वक्त का खाना तो जुरता लिए, करशदार पैसे के लिए सर्थे खाये रहते हैं, फिर भी गरमी कम रही है क्यों? क्या हुआ? मैंने भले मानफ की तरह कहा, कि अगर किसी किसंती जरूरत हो, तो जिमिदार सर्थे से मदद करने के लिए तयार है बस यह सुनते ही आग बभूला हो गई, और मुझे घर से निकाल दिया घर से निकाल दिया? हाई गया, जरा दिमाग तो देखिये, इतना दिमाग अच्छा नहीं, मैं भी अपनी बेज़ती का बदलग ये बगार नहीं छोड़ी चैसा रूप है, अस्तर दिमाग को होना ही चाड़ी तुम्हारा ये रूप गुन, भगवान ने राजरानी की योगरी ही बनाया था भगवान तुम्हें ये खबर कब दे रहे? आख कान हो तो भगवान सभी को खबर देते हैं तो तुम समझते हो कि मैं ये सब बाते सुनकर खुश होती हूँ कौन सी बात? ये ही कि मैं राजरानी बनने लायक थी, सिरफ तुम्हारे हाथों पढ़कर ऐसी हो गई प्रूप, प्रूप, सुनते सुनते मेरे तो कान पक गए हैं और जो सब कहते हैं तो शायद उनकी नजरों में मेरा रूप ही सब कुछ होगा लेकिन तुम तुम मेरे पती हो, छोटी उमर से तुम्हारे साथ हो क्या तुमको भी मेरे रूप के से बहुर कुछ नजर नहीं आता मैं क्या तुमको अपने रूप ही से भुला रखना चाहती हूँ अज अचानाच तुम इतने नाराज की हो गई ह Fin तुम मेरे साथ बहस मत करो, मैं कोई दूद पीती बच्छीन नहीं हूँ भला बुरा अच्छी तहर समझती हूँ उसने छुड काम किया था अजसी मैंने उससे छुडा दिया है जीजी, क्या है, जरा इधरा आना क्या है छोटी बहु, एक बात है जीजी, मंगर डर से कहनी पाती, क्या बात है छोटी बहु, जेट्ची के उपर नालिश हुई है, शाद कल ही समझ निकलेगा समझ निकलेगा, किस देगी है नालिश, भोला नातनी, ओ, समझ गई, आज इस छोटी बहन की एक बात मानोगी दीदी, क्यों ना मानोगी, जरा अपना हाथ तो इधर बढ़ा, ये माला मुझे क्यों देदी, इसे बेच कर या बंधक रखकर उसकी रुपए नोटा दो दीदी, जाओ नहीं जोटी बहु, सुनो, सीदू, ऐसा नहीं करते, देबर जी को मालूम होगा, तो वो नाराज, नहीं दीदी, उन्हें कभी न मालूम होगा, मा मर्ते समय मुझे ये छिपा कर दे गई थी, उस वक से मैंने ना कभी इसे निकाला, ना कभी पहना, नहीं, मैं इसे न जालूगी, औरत को स्वामी से छिपा कर कोई भी काम ना करना चाहिए, इससे हम तुम दोनों को पाफ होगा, धर्मा धर्म का ख्राम मुझे भी है दीदी, मतने समय आखर मैं क्या जवाब दूगी, तुम्हें कोई जवाब ना देना होगा बहु, और वो जवाब तो अधरी किसमत में लिखा है, वही होगा, लेकिन आज की ये बात, मैं मरते समय तब ना भूलूगी अगवाद, विछले साल फजल को पाला मार गया, इस साल भी अच्छी नहीं हो, इस पर भी अपना सब को चला गया तो हम जीएंगे कैसे? क्या हुआ? कुछ भी ना कर सका विराज, मुकदमा खार गया, सारी जमीन निकल दी किसने खरीदी है? इतने दुख में सिर्प यही एक तसलीज, कि खरीदने वाला कोई बायद में अपना ही भाई पिदांबर, उसने किसी दूसरे के नाम से खरीदी है अरे, यह क्या? तुम ऐसे बैठी हो? तुने पर क्या चराया है? मालूम होता है कुछ जल रहा है सब कुछ तो जल गया तुसी, अब यह जल रहा है तो क्या है? मेरे यहाँ लॉकी फली थी, इसे रख लो माजी, मैं यह खिलोने हाट बेचने जा रही हूँ तेको खिलोने? यह खिलोने तु कैसे बेचती है री? एक आने दो आने में अच्छा, अकर मैं तुझे खिलोने बनाकर दूँ तो क्या तु बेचाया करेगी? तुम? हाँ, अच्छा, अगले हाट के दिल तुम से खिलोने दे जाओंगी तो यह खिलोना तु यही छोड़ जा, मैं पीछो लटा दूँ अच्छा माजी, रख लो अच्छा माजा दुम खिलोना वख विलोनादी अच्छा, अच्छा माजा द्वब जाया अच्छा माज़ जाचा तेरी तकलीफ आप मुससे देखी नही जाती है विराज और गाव में मुझे कोई काम धंदा भी नहीं मिलेगा तो यह काम कर तो उस दिन के लिए अपने मामा की यहाँ चली जाए मैं भी एक वाश शहर हो और शहर चापर क्या करूगे इतने ही काम होँआ है कुछ ना कुछ मिली जाएगा तो कली तेरे जाने का बंदबस्त करता हूँ लो भी कुछ रख दो अब और देर करने से तो पहुचने में राथ हो जाएगी बाबू हाँ हाँ अभी आएगी जल्दी करो विराज नहीं तो पहुचने में राथ हो जाएगी कुछ अब चादर चू रख दी अरे अब इदर कहा जा रही है सबसावान तो गाड़ी में रख दिया अब रसुई घर में क्या काम अब इस वक्त यह सब काम करने की क्या जूरत पड़ गई क्या इरादा है जाएगी नहीं मैं नहीं जाओंगी मेरे तबिया ठीक नहीं है क्या कहती है तबिया ठीक नहीं हाँ बहुत खराब है तो कब जाएगी बोल गारीवान से कह दूं मैं नहीं जाओंगी यह तुम्हें पहले ही जानता था तुझे मैं अच्छी तरह जानता हूं अरे यह तो मेरी गलती हुई जो गारी बलवाई जाओं उसे जाने के लिए कह दूं आज तुम अपने मामा के यहां जाने ना थी गई क्यों नहीं कैसे जाओं महीं सुभा नीम से उठकर उनका मूँ देखे बिना एक दिनी भी तो नहीं बिता सकते बुरान माना जीजी मैं तुम्हें कैसे समझाओं अगर कुछ दिनों के लिए वहां हुआती तो अच्छा होता है क्यों सिमिधार के बारे में कह रही है हां कल सुन्दर जब उसे गहरी थी तुम्हारा कुछ दिनों के लिए वहां जाना ही अच्छा होगी एक कुत्ते के दर मैं उसे घर छोड़कर चिरी जाओंगी दीजी चलो दीजी जल्दी चले चलती हूँ दीजी इस रासे से अब जाएंगी कैसे क्यों दर किस बात का है मैं जो हूँ तेरे साथ चलतो चल्या मैं जुक्ती हूँ गई जी चहर आज इसका कुछना कुछ बंदबस्त करना ही होगा आप यहां क्या कर रही हैं शिकार खेल रहा आप बड़े आत्मी हैं एक भले आत्मी के लड़के हैं यह आप की केसी हरकत क्यों मैंने क्या किया आप की जमीदारी चाहे कितनी ही बड़ी क्यों ना हो लेकिन यहां आप खड़े हैं वो जमीन मेरी है आप कितने नीच हैं यह खार की लखरी का एक एक टुकड़ा जानता है और मैं भी खूब जानती हूँ, आप शायद मेरे पती को नहीं जानते, इसी दिए कहे देती हूँ, आइंद आ भूलकर भी आप इधर मताईएगा, पर ना अच्छा न होगा ओ, भावी, इसके अभी-भी बाते अज़रें इसी मुद्मियदार भाना, हाँ जार बार मना करने के बाद भी तु घाच पर क्यों गहीं, बोल, जाब दे, बोल मैं तरी अच्छी पजी एक कर दूगा, ये शोर कैसा? चोटी बाव को पीट रहा है क्या? आहाँ पीट रहा हूँ, तुम्हें क्या? क्या कहा? मुझे क्या? चोटी बाव के पीटने की वजा भी जानता है? लेकिन जानना जूरी है? दूसरे को कुछ कहने से पहले अपने घट को देखना चाहिए मतलब यही के ये मेरे मना करने के बाद याज फिर भावी के साथ घाट पर गई सिर्फ इसलिए तुने हाथ उठाया? आखर तुम मुझ पर इतना लाल पिला क्यों हो रहे हो? तुरा घंटो बात ही करती रहे मगर तुने कैसे जाना उसे बात करने की जुरूरत न थी वो मैं कुछ नहीं जानता लेकिन ये जानता हूँ कि जमिदार जो आजकल घाट के चकर काड़ा करता है वो छोटी बाहू के लिए नहीं बड़ी बागोश तु जानवार है बड़ा भाई होके तुझा आज शरप नहीं देता लेकिन तुने गुर्जन के बारे में जो बात आज कही है बगवाद तुझे कभी नहीं शमा करेंगे तुरे सोही तेजार है तुरे सोही तेजार है चलो खालो पलो वो जब 밝वब थाद तुरे सेअ सभान बाद देग दिस नहाँ झाल जब समय याल समय प्राम ... आपस्ट बेबुला कर बात नहीं कि? तो क्या देवर जी के सब बातों वाद उने विष्वास कर लिया? मैंने क्या किया? मुझसे बोलते क्यों नहीं? इदेर उधर भागती फिरती हो, तो बोलू किस से? भागते फिरते हूँ, तो क्या तुम मुझे बुला नहीं सकते? जो भागता फिरता है उसे पुकारने से पाप होता है पाप? तो क्या तुमने देवर जी के बाद का विश्वास कर लिया? सच बात है तो विश्वास नहीं करूँगा नहीं नहीं सच नहीं सरासर जूट है तुमने उससे बाते नहीं की हाँ? की थी? तो मैंने इतना ही विश्वास भी किया है वगर विश्वास है किया है तो जिस तरह वो नीच अपनी स्थरे को पीट रहा था उसे तरह तुमने मुझे भी सजा क्यों नहीं दी अच्छे तो मेरे पास आ बच्पन की तरह फिर तेरे काने इंको मैंने उसे क्या कहा था जानते हो जानता हूँ उसे आने के लिए मना कर दिया है तो उसे किसे ने कहा किसी ने जवगजनर्भी से बात की है जनुप कोई दूप में पढ़कर ही की होगी त lane इस किसी बहर हो ही क्या सकता है विराज मेरे विराज आज से जनन जनना अंदर से मेरी है अगवान मेरे सब कुछ ले लो लेकिन इसे मुझ से न चीना इसे मुझ से न चीना लाओंगी जैसे भी होगा उसे यहां लाकर अपनी बेज़ती का बदला लूगी तभी मेरा कलिजा ठंडा होगा यह बात तो मैं बहुत दिनों से सुन रहा हूँ मेरा बजरा आ गया है अब मैं थोड़े दिनों में यहां से चला जाऊँ मुझे थोड़े दिन की महुलेत और दीजी आप तो जानते हैं वह औरत कैकी है यह काम को इत्ता असाल नहीं तुम खाना खाओ मैं अधिया की अब इस वक कहा जा रही हो काम है विराज विराज मैं काम कर रही हूँ भला इस वक क्या काम है इधर आ नहीं तो मैं खाना नहीं खाओंगा मैं उड़ता हूँ हाँ दीदी भाईया की तिठी आई है पिताजी सख बीमार है इसलिए मैं मैं के जा रही हूँ हुश रहो भागवान करे तुम्हारे पिताजी जल्दी अच्छी हो जाए एक बात पूछो दीदी जेची तुम्हें बुला रहे थे तुम गई क्यों नहीं देखा नहीं काम कर रही थी यह कहकर तुम मुझे नहीं भुला सकती दीदी तुमने हमेशा सब कामकाद छोड़कर सामने बैठकर उन्हें खाना खिलाया है दुनिया में इससे बड़ा और काम तुम्हारे लिए कोई नहीं रहा आज इतना बुलाने पर भी क्यों नहीं गई तो फिरा चल कर देख यह देख सिरफ उगलेखव चावज और नारी का साग अब तुकी बता दुनिया में कौन सिस्पीर सामने बैठकर अपने पते कुछे भूजन करते देख सकती अब जो तरे जी में आए मुझे कहकर गाली दे मैं कुछ ना कहूंगी कुछ ना कहूंगी दीदी, मैं तुझसे कुछ पिछी पाना नहीं जाती तेरे स्वा मेरा दुख समझने वाला और कोई नहीं मैंने खौप सोच विजार कर से कहाए में यहां से गए बगए उनकी तक्रीफ दूर होने के नहीं लेकिन रहने से मैं उनकी सूरत देखे बिना एक पल भी नहीं बिता सकती एचे ही जाओंगी बोल मेरे जानी के बाद तो उनकी देखभाल करे की न कहां जाओगी नहीं कैसे बताओं कहां जाती है बेहन लेकिन इतना सुनती हूँ इससे बढ़कर और कोई बाप नहीं लेकिन रोज रोज के कुर्णे से तो छुटका रहा हो जाएगा जी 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 ऐसे बाते मुपनली लाते आत्माते की बात चु कहता है अचे सुनता है दोने को पाप होता है तुम्हें क्या हो गया है जीदी सुन तो नहीं जाती लेकि दिखना चांती हूँ आप मैं मुझे खाने को नहीं दे सकती मुझे जूगर वज़ते मेरे चाने पर तोनों भाईयों का मेल करा देखी बतुन भी मुझे बचंडो तक घटी कवी ऐसी बादजबान पर नहीं लागी मेर कहिऊ हूँ कवी मुझे साज़ नढी जातर मुझे साज़ने जातर मुझे साज़ने जातर बह्या बहाएं एक कामकार्की को इस्गáficर मिलीए ओ निलामबर, बैठो, बैठो, रामफुर में रतिक लाल एक नई कीर्फिर मंडली बना रहा, उसे कुछ आदमियों की ज़रूरत है, तुम अच्छा गाते हो ज़रा पता लगाओ न, भरवान के नाम को बेच के परसे कमाओ, यह उससे नहीं होगा, अच्छा, अच्छा, अच निलामबर, सुनो, सुना है, जिमीदार आजकल तुम्हारी भगिया के बहुत चक्तर काटता है, वह आदमी अच्छा नहीं है, उसरा उश्यार रहना, नमस्ते निलू भाईया, कहां से आ रहे हो? अच्छा विराज, जिमीदार जो दिन भर बंसी लिए घाट पर बैठा रहता है, इससे तो तुम लोग को बड़ी असुविदा होती होगी? होती भी है, तो क्या कोई? नहीं नहीं, यह बात तो अच्छी नहीं, मैं कल ही जाकर मना कर आऊंगा नहीं, यह सब करने की जुरूरत नहीं, नती सिरफ हमारे अकेले की नहीं नहीं हो हमारे अकेले की इसका मतलब यह तो नहीं कि औरतों के नहाने के घाट पर दिन भर बंसी लिए बैठा रहेगा क्या उसे भले बुरे के विचार करना नहीं चाहिए? मैं कली जाकर मना करूँगा और अगर नमाना तू वह मचान वचान तोर फोड़ के फेक दूँगा तरह संदे दिमाग से काम लो, जिसे दोवक्त का खाना नहीं जुटता उसे जिमीदार से जग्रा करना शभा नहीं देता गिराज, किस दिन दुझे दोवक्त का खाना नहीं मिला, बोल, बोल पेकार न चिलाओ, इस तरह से दोवक्त का खाना जुटता है, यह मैं जान क्यों यह मेरे भगवाद आज कल तु हर वक्त मुझे खाने के लिए ताना देती है, ठीक है, मैं आज ही नौक्री के तलास में जाओंगा, और अगर ना मिली उसी कितन की मंडली में शामिल हो जाओंगा कहीं भी जाओ, तु सोईता यह रखा का जारा नहीं, जब तक नौक्री ना मिली पानी तक ना पिएंगा का जाओंगा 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 कि अपना लगा है झाल, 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 प्रॉआएरग। आज तो निलामबन अज सुछा तुमारे घर आदमी भेजाता है मालुमा दो दिन से तुम घर में नहीं हो. कहां गया ते रामपूर आपने जिस काम के बारे में कहा था वो फवान था उन्होंने दूसरा आदमी रख लिया अच्छा अच्छा इसमें घवराने की क्या बात है आपने मेरे यहां आदमी क्यों भेजा था आज शाम को मेरे यहां भजन केटन है तुम्हारे बिना जमेगा नहीं तुम जरूर आना इस वक तुम ठके माने आया हो, घर हो आओ नहीं, मैं घर नहीं जाओंगा अच्छा अच्छा, तो यही बैठो, फिर साथ चलेंगे जूम जूम मन मोहन रे, मुरली मदुर सुना जा जूम जूम मन मोहन रे, मुरली मदुर सुना जा तेरे दर्स के प्यासे नैना, एक पल दर्स दिखा जा जूम जूम मन मोहन रे, मुरली मदुर सुना जा गोपल सुना मठुरा सुनी सुने ब्रिज पे जूले भूल गया तू हम को मोहन हम ना तुझ को भूले हम ना तुझ को भूले फिर पन घट पे जमनके तट पे आके रास रचा जा रे घन शाम रादे शाम घन शाम फिर पन घट पे जमनके तट पे आके रास रचा जा जूम जूम मन मोहन रे मुरले मद्व सुना जा हम जैसे तो लाखों जग में तुझ सा कौन है दाता तोड के सारे नाते हमने जोडा तुझ संग नाता बवर में नईयां पड़ी कि वईयां अब तो पार लगा जारे घन शाम बवर में नईयां पड़ी कि वईयां अब तो पार लगा जारे जुम जुम मनमोहनरे मुरली मजुल सुना जारे तेरे दर्स के फ्यासे नैना एक पल दर्स दिखा जारे जुम जुम मनमोहनरे मुरली मजुल सुना जारे जुम जुम मनमोहनरे मुरली मजुल सुना जाजुम मुरली मजुल सुना इस अंधेरे में चुपचाब बैटी हो माजी रसोई खर में अंधेरा है, क्या खाना बना चुकी? नहीं जी, आज मुझे बुखार है, इसलिए खाने को कुछ ची नहीं चाता तो इस ठंड में क्यों बैटी हो, अंदर चली जाओ तुर्थी, उन्हें आज दो दिन हो गए रामपूर गए, अभी तक नहीं लोटे इसलिए जीव है जाएने ये तुम क्या कह रही हो माजी, बड़े बाबु तो गोविन बाबु किया किर्टन गा रहे है किर्टन गा रहे है? हाँ माजी, मैं वहीं से आ रही हूँ गर में इस्त्री बिमार, अनाज कहें एक दाना नहीं और वो किसे किया मैठे किर्टन गा रही है बाबी कुन? बाबी ओ, बिशद नीलू भाईया ने धोती मांगी है धोती मंगवाई है? लेकिन अभी तो वह गोविन बाबु किया किर्टन गा रहे थे हाँ लेकिन अजानक ख़वर आई कि नारायंदास मर गए है उधरी से सीज़ मर घट चले गए अब नाद हो के लोटेंगे ये इतनी बारिश में आप कहां चली भावी जी? कहां में तुलसी तुलसी कौन? इस बारिश में तुम यहां कैसे आई माजी? आओ आओ अंदर आओ नहीं तुम थोड़े चावल दे सकती है हम लोगों के मोटे चावल उससे काम चलेगा माजी हाँ हाँ हूँ चलेगा वो दो दिन के बाद लॉट रहेगे और खर में खाने के लिए कुछ भी नहीं तुसरा चल्दी से दे लिए अच्छा माजी बारिश के बाद काफी सर्दी पड़ गई इसकी दवा कनिया के पास मतलब? मतलब कनिया आज पिस्ते वदा में घुटी हुई भांग लाया है अबे निकालता क्यों नहीं ला निलू भाईया को लोटा दे नहीं आज मैं भांग नहीं पियूँगा जो दिन से घर नहीं गया तुम आज कल वड़े रूखे रूखे ते हो गया निलू भाईया अच्छा तो ला पहले मुझे ही दे लो निलू भाईया मेरी धोती ले आया तेरी भावी क्या कर रही तिरे जब तुम्हारे घर पहुचा तो उस वक्त काफी बारिश हो रही थी मुझे धोती देकर उसी बारिश में भावी घाट की तरफ न जाने के तर गई मैंने पूछा भी तो कोई जवाब नहीं दिया इसनी रात घाट की तरफ गई कनया मुझे भी एक लास दे कर दो कर दो झाल सुना विशन को धोती देने के बाद कहां गई थी? खाक पर इसनी राद खाक पर क्यों? रसोई तयार है, खालो, बाद में बता लो नहीं, इसी वक्त सुनना चाहता हूं, बताओ क्यों गई थी? अगर ना बताओं तो? बता नहीं होगा, बताओ पहले खाना खालो? नहीं, सुनो बगेर तुम्हारे हाथ का छुआ पानी तक नहीं प्योंगा क्या कहा? मेंसे हाथ का छुआ पानी तक न प्योंगे? नहीं, हर्गेज नहीं क्यों? शर्म नहीं आती, उल्टे पूछती हो क्यों? समझी, अब इस वक में और कुछ ना पूछूँगी और ना ही कुछ बताओंगी कल जब तुम्हे होश आएगा तब सब समझोगी, इस वक तुम्हें भांग भी रखी है हाँ मैंने कोई नहीं पी है जो होश खोवैटा हूँ, बलकि तू होश खोवैठी है मेरी आप हमें धूल जोगना चाहती है विराज मैं बड़ा ही बेभूफ हूँ, इसलिए उस दिन पितामबर की किसी बात के यकीन नहीं किया नहीं तो तू क्यों नहीं बतला सकती, इतनी राट गय घाट पच्ची हो गई थी इसलिए नहीं बतलाना चाहती है कि यह सुनकर तुम्हारी गर्दन शर्म से चुक जाएगी तुम्हे दुख होगा और श्यास तुम खाना भी नखा सकोगी लेकिन मेरा ये भेवर थी, तुम्हे लाट शर्म भी नहीं और तुम इनसान भी नहीं बिराज अम आखे दिखाते हो, साथ हो बने हो अनाज के इस दाना नहीं और उस पर नोखी जोड़ने का बहाना करके दो दिन तर इधर उधर का बचाकर मुर्दे चलाकर इसी राज के नशे में खर्लागे नशे में हूँ तो तुमने मुझे मारा? तुमने मुझे मारा? हाँ, अच्छा किया अरस्मी अभागीं, अपना ये काला मुझे आने दिखा दूलाओ यहां से बुरे से बुरे दिन में भी मैने तुमना साथ नहीं चोड़ा हूँ लेकिन स्वामी होकर जो दोश तुमने मुझे पर लगाया है उसके पाद जीने की मेरी कोई हिच्छ नहीं मैं चली जाओगी, चली जाओगी मेरी ये सबसे बड़ी तमना थी कि तुमारे चर्णों में बरू आज उसे भी छोड़ती हूँ मुषम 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 चर्णों मुषम जाओगी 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 लेश बड़ जाओगी उसे जएंए हूँ स्थाइ दोपनाई पना प्याल है विदे घट कचुगा पनी तखना प्यागी उची अलग्ष्मी कहाम अरे यह तो बड़ी बहु है इतनी राद गये तुम यहाँ आज में आई हूँ हाई दया क्या कहती हो जानती है सुन्तरी उन्हें मुझे कल मुही कहा अलक्षमी जहकर घर से निकाल दिया अब मरने के सबाब मेरे भी और रही क्या गया है तुम क्यों मरने जाओ मेरे साथ चलो कहा आओ तो सही क्यों मेरे तुम क्यों मेरे तुम क्यों मेरे क्यों मुझे तो बहुशगे इस तनी जिवताव गंगू, इन्हें उपर लियाओ नश्मन, नत्तू, इन्हें समाल कर उपर लियाओ तुमखड़ लो टाई, मालपड़ी को लाई ही उपर जी, तहाँ है, मुखड़ी है, मला ला ला रहा है, शाबाश, लाओ इधर लाओ इतने दुनों के बाद, आज मेरी बेज़ज़ती का बदला पुड़ा हुआ है ये लोपना ही नाम अच्छा, आप दल्दी से बजरा खोलकर राधी राध दाऊ छोड़ दीजे, अब किसी को मालूब होगर, तो हम दोलों आप अपने सब जाएंगे अच्छा, मैं जाते हूँ इताची को बूलियेगा नहीं अच्छा, मैं तुमा कभी भूल सकता हूँ गंगो, जी सरकार पिना शोरगुल किये बजरा चोड़ दो एकने तुम बंगल सरकार हाँ जो हको मालेट हे सुनो, पिना शोरगुल किये बजरा खोल दो तुम सुनो कि अधने को बंगा कि लगयोग को अधने हुँ जो दो दो खोल्गू कि अधनी किया कि अधनज गंधन झार कि कि कात्ट, कि वाज़का का मता की जपात। बनुंडिक कोट, किसमें बाग की? आप, मुझे यहां से जाने दिए कहां जाओगे? हम तुमारा गाउन छोड़कर बहुत दूर के ले आए है? मुझे जाओगी जाओगी कहां? नाव चल रही नहीं, मुझे जाने दिए नहीं, नहीं, नहीं नहीं मुझे जाओगे, मुझे जाओगे नहीं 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 बाचिरा याने लोग यहां को माले नहीं जाओगे जाओगी पोकार रहे थे कल रात मांजी मेरिया चावल मांगने गए ते रही थे पाइथा तेरे यहां गई थी चावल मांग रहे हैं घर में कुछ भी नहीं है तु खोड़े से चावल दे दे उससे काम करा रहा है विराच! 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 कि विराच! विराच! नरोदी, वान कंदे पर्कार फायरे दाईने, दोमाने सम्तिरी ग्रिवा, छुकेरे शोखानुरे। नरोदी, के दी लोवने, टुन पर्कार फायरे पानि थिकन पानी कहओ दिया, पानि दे रादाई की अधानुरेे दाई你ः, जुकेरे दाईने, दोमान, दुकेरे बार्कारे लादाध्य। पानी से कन में बानी रिखाऊंगे बादे बाबू, तब साब यहीं बैठे हैं, दिन चड़ाया, दिन चड़ाया, हाँ, तब तो बिराज जूरूर आ गई होगी, उसे तो मानूम है रात मैंने खाना नहीं खाया, बिराज! मिराज, मिराज, लोटा मिराज, तो लोटा मिराज पाँ लगी बाबू, क्यों जग्गू, सब कुछ ठीक है ना? नहीं बाबू, उस घर में रात बड़े बाबू से जगड़ा करके बड़ी माजी घर से चली गई, अभी तक कुछ पता नहीं गिए, हो सकता है नदी में डूप करें पाँ कहते हो, हाँ बाबू, उसी के बाद बड़े बाबू पागल जैसे हो गई, चलो जल्दी चलो, जेर जी को देखाए, तुम सामान उतारो, अच्छा मालिक बगवाद, उसे लोटा दो बगवाद, उसे लोटा दो, उसके बगद मैंसे दाने नहीं देखता तुम क्या पत्थर के बने हो, दीदी ने दुख और मुसीबत में आत्मात्या कर ली है, और अब भी हम गयर बने रहेंगे अगर आत्मत्या की होती, तुलाश अभी तक कब की नदी में उपर आ जाती नहीं भी आ सकती है, शायद धारा में बह गई गई हो, और ऐसा भी तो हो सकता है कि सती लक्षमी के देह को गंगामिया ने अपनी गोद में ले लिया हो, इसके अलाखोज भी किसने की है, तुम जाके पता लगाओ ना अंतिर्यामी तुम तु सब को चानती हो, उसने जब दिलवरा प्राद नहीं किया तो सारा पाप मेरे ही से लात कर उसे सोट में जाने तो उसने यह बहुत दुख उटा हबोर उसे दुख नहीं, हबोर उसे दुख नहीं कौन? में छोटी बहु लेकिन बिरास्थ यहाने हो मुझे रूर का चले हो मुझे रूर का चले कुछ पता नहीं चला नहीं मच्वों को लेकर सारी नदी चान मारे शायद नदी में डूबी नहीं यह बात रह रहकर मेरे दिल में आती है मही कि सब के लिए मैं जिम्मेदार हूँ मुझसे भया की यहालत नहीं देखी जाती अच्छा भावी कहीं अपने मामा के घर नंदगाओं तो नहीं चले कि नहीं दीदी अपने आन पर मर मितने वाली थी उन्होंने जरूर नदी में डूब कर ही जान दी है फिर भी तुम कहते हो तो किसी को भेज कर पता लगा लो भगवान करे तुम्हारी इबात सच लिख ले जगो, जगो जगो को मैंने तुलसी को बुलाने भेजा है शायद वो कुछ जानती हो क्यों, जगो से क्या काम था वो आये, तुस इस बार को तोड़ डालने के लिए कह देना मैं खुद ही तोड़ डालता हूँ भीको, ओ भीको कहा छोटी बाबू तेरी गाड़ी मिल सकती है, क्यों? कहा जाना है? कल राज से बड़ी भावी घर पर नहीं पता लगाना कहीं अपने मामा के घर नंदगाओं तो नहीं चली गई हाँ हाँ मिल सकती है चोटे बाबू अगर आप भुरा ना माने तो एक बात कहों हाँ हाँ कहो सुदा घाड पर मला कुछ बाते कर रहे थे क्या? वो कह रहे थे के राज सुंदरी के साथ एक औरत बजने में जूही बैटी बजना चल पड़ा किसके साथ? सुंदरी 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 बता कल रात तेरे साथ नाव पर और कौन थी? हाँ दया कोई तो नहीं सच सच बता सची तो कह रही हो फिर छूट बोली सुंदरी मुझे सब कुछ मालूम है सीधी तरह से बता दे वरना अभी पुलिस के हवाले कर दूँगा हाँ दया मुझे पुलिस के हवाले ना करो मैं सब मताती हूँ मैंने तो सिर्फ बड़ी बहु को जिमिदार के बज़र तक पहुचा दिया था पर इसमें मेरा कोई दोश नहीं वो घर से जगड़के मेरे पास आई और बोली एक सुन्दरी के लिए जी जाता है तेरी जबान नोशनु कमीनी ये तुने किस चनम के बैर का बदला लिया घर जाकर दे बड़े भाईय की क्या हालत हो गई नीच तुझे सिंदा जला देने से भी तेरे पापों का प्राचित नहीं होगा बड़े भीया खाना पक गया खाना पक गया शेकिन विरास्ता भी तेक नहीं लटी वो भी तो बिना खेच चली गई है वो पता लगाने गय है आप चली पीथू कोई खाबर मिली चुक क्यों है बोल बोलता क्यों नहीं भावी मरी नहीं तो कहा है बोल मैं उसा भी ले आऊं सुंद्री क्या रही थी कि कल रात भावी घर से घाट की तरफ कही और और सुंद्री नहीं ने जिमिदार के बजरें पीटू नहीं नहीं सुना होगा दीदी सती सावितरी समान थी और अगर यह सच है तो दिन भी छूटे रात भी छूटे देवी देता भी छूटे मैं यह कभी विश्वास नहीं करती कभी नहीं कर सकती ओम नमो विश्वरूकाया विश्वस्थितन तहे तवे बिष्विष्वराय भिष्वाय गुविंदाय नमुनौ प्रचीन त परवनन त प्रसीन परनन त श्रामेश्वर संसार सागरे मगनं मामुधर जगत गुरू मैं कहा हूँ? मुझे यहां कौन ले आया? मचेरे तुमको यहां लाया है तुम नदी में डूब गए थी मुझे छोड़ दो मैं खर जाओंगी तुम मचेरे हो जो खर घर चली जाना नहीं नहीं मैं यहां बिल्कुल नहीं जाने दो मुझे जए जाने तुमझे । Ha! बहुत चाहु दूखि भाईया रो मत बहन, रो मत भाभी हम लोगों को छोड़ के क्यों चली गई भाईया चल अंदर चल सब बताता हूँ ये क्या छोटी भावी मैंने कहा था ने कि भाईया के लिए आज मैं खाना पकाऊंगी आखिर तुम ये सब कुछ क्यों कर रही हो अच्छा, तुम ही पकाऊ भाईया की जो हालत है अगर उनके खानी पीने का ठेक से ख्यान ने रखा गया तो उनका बचना मुश्किल है मुझे तो ताजिव है कि तुम लोगों के भूटी जिन की हालता है की ये उनके देह किनी मन की बीमारी है इसके लिए छोटे भाईया और तुम जिम्मेदार है अज चोटी बहुने देन नहीं आते मैं यहां हूँ बड़े भीया यह हटा ले नहीं खाऊंगा नहीं नहीं तुम्हे सब खाना होगा मैंने अपने हाथों से बनाई है देखता हूँ तेरा बच्पना अभी तक नहीं पे भगली अब मेरी ओख खुराग नहीं रही मगर ना खाने से तुम्हारे यह शरीर कैसे ठीकेगा जरा अपने शिरत तो देखो क्या हालत हो गई है तुम्हारी भाईया चलो हवा पानी बदलने के लिए किसी अच्छी जगा हो आए तुम जूट मुट परेशान होती है पुल्लो मुझे कुछ भी नहीं होगा नहीं नहीं मैं तुम्हारी एक न मानूँ हूँ कल ही टिकट मंगवाने का बंदुबस करती हूँ तुम्हें चलना ही होगा अच्छा जब तु इतना कहरी है तो जल सभी कहीं घूमाए तुम लोग फी चलोना छोटी बहू नहीं बड़े भया मैं मकान छोड़कर नहीं जा सकती आप ही लोग जाए क्यों छोटी बहु क्यों नहीं जा सकती छोटी भावह अगर जाना नहीं चाहती यह कैसे हो सकता है हम लोग जाए और वो लोग क्यों नहीं जाना चाहती हो छोटी बहु अगर अगर देदी किसी दिन वापस आए और खाली में कान देख कर लाउच जाए छी छोटी बहु अगर तुम भी ऐसी पागलफन की बात को ऐसी नाधान बन जाओ तो फिर मेरा क्या होगा मैं नादान नहीं हूँ बड़े भीया आप जूट जी चाहे कहिए लेकिन जब तक चांद और सूरज निकलते रहेंगे तब तक मैं किसी की बात पर विश्वास नहीं करूँगी स्वामी की चर्णों में मनने का वद्दान लिया था उन्होंने आप से वो कभी जूट नहीं हो सकता जब तक जीती रहूँगी किसी आशा से उनकी रादे कुंगी आप मुझे एक घर चोड़कर जाने के लिए मत कहीं बड़ भाईया मैं कहीं नहीं जा सकूंगी कहीं नहीं जाओंगी जल्दी चलिए सुंदरी को साप ने कात लिया है कब थोड़ी देर पहले जल्दी चलिए बड़े बाबु मरने से पहले आपको देखने के लिए बेचैन क्या हुआ रे केशा। सुंदरी को साप निकात लिया। भचेनी की कोई उमीद नहीं है। मरने से पहले बड़े बाबु को देखना चाहती है। नहीं नहीं बड़े भाईया उसके नहीं जाएंगे। छी पीतु ऐसा नहीं कहते है। न्याय न्याय का विचार भगवान करते है। हमें किसी से घ्रिना ना करना चाहिए। चलो केशो मैं चलता हूँ। बड़े बाबु नहीं आए। आते ही होंगे सुंदरी, केशो उन्हें बुलाने गया। लेकिन मेरे पास अब इतना समय नहीं। मेरा धम घुड़ा जा रहा हूँ। बड़े बाबु आगए। बड़े बाबु आगए सुंदरी। बड़े बाबु आगए। ओजा को ख़वर भेजी है। ओजा से अब कुछ ना होगा। मुझे अपने चन्नों की धूल दो बड़े बाबु। मैंने बहुत बड़ा पाफ किया है। रुपह के लालत से मैं ही बड़े बहु को जिमिदार के बज़े तक ले गई थी। उनका कोई दोस ना था। मुझे छमा करो। मुझे छमा करो। मुझे छम। मर गई बिजरी। दाक्टर साथ, अब तो मैं अच्छी हो गई हूँ। आप मुझे कब घर जाने देंगे। नहीं नहीं। अब तुम पुरी तो अच्छी नहीं हुए। आप दर दिन बाद घर जासे कोग। अच्छी। क्वाल सब्सक्राइ। कर दो मुझे बहुत दूर जाना है पर अब मैं ठक गई हूँ मुझसे और चला नहीं जाता कहीं सिर्फ राग काटने के लिए सहरा मिल जायतो हाँ हाँ क्यों नहीं राम भला का ये पासी ठायरने की जगा है यात्रियों के एक और दल भी भही ठायरा हुआ है तुम भी भही जाकर ठायरो बहन मैं उस दुकानदार से पूछ कर रात पर यहां ठायरने के लिए आई हूँ ठीकी तो है बहन आओ बहन बैठो तुम अकेली हो बहन हाँ तो फिर खाना और पकाने का जंजट न करना हमारे ही साथ खा ले न क्यों नहीं बहन मेरी तबियाट ठीक नहीं है मैं कुछ नहीं खाऊँगी बिल्कुल कुछ ना खाने से तो शरीर और भी खराब हो जाएगा जो भी रुखी सुखी बनीगे दो कर जरूर खा ले न बहन तुम्हारे पास सिंदूर है हाई राम सुखागन के पास सिंदूर न हो क्या तुम भी सुखागन वहन हाँ शिर्ट जैसे है मेरे पती अचाएगी किस से बाते कर रहे थी एक और जनी आई ये विचारी उसी से ये लो जी मैं जरा बच्चे को दूद दे कर आती हूँ फिर आराम से बैठ कर बाते करेंगा मेरे पती सदा ही मुझे बातों नहीं कहा करते हैं पर क्या करूँ मुझे तो चुपोकर बैठा नहीं जाता हूँ हाई भगवान ये मेरी सुरत को क्या हो गया अब ये मुणने कैसे दिखाऊँगी अच्चा ही हुआ रूप के लिए ही उन्होंने मुझे पर संदे किया था अच्चा ही हुआ अच्चा ही हुआ अच्चा ही हुआ सिंदूर लगाची के बेहन हाँ हाँ तुमने मेरा बड़ा उपकाद किया है तुम कहा जाओगी में घर राजनगर राजनगर उसके पास वाले गाव मदन गंजी से तो हम आ रहे हैं वहां मेरी बेहन ब्याई है उसके लड़के की जनम दिन पर हम भाग गये थे महां कुछ लोग राजनगर के भी आये हुए थे उन्हीं के मुझ से सुना कि तुम्हारे राजनगर किसी निलांबर चकरवर्ती की बहुँ सारी औरत जाती के मुझ पर कालग पोटकर जिम्मिदार के साथ भाग दे सारा गाव उसके नाम पर थू थू कर रहा है क्या तुम जाते हूं उसके लचने को यह सुनती हो जरा इधर आओ आते हूं चादर कहा है बच्चे को अढ़ा दूए यह लो अरे चली गई बहन बहन मिरा कुई कर नहीं मिरा कुई नहीं मिरा कुई नहीं यह क्या भाया कब से नास्ता रग गई है और तुम बैठे-बैठे सोच रहे हो आखिस भावी के बारे में अब भी दिन राज क्यों सोचा करते हो कौन कहता है मैं उसे दिन राज सोचा करता हूं कहेगा कौन मैं खुद जानती है तू उसे याद नहीं करती नहीं उसे याद करने से पाफ होता है क्या होता है पाफ होता है उसका नाम लेने से मू अपवित्र होता है पुलना कर दो कर दो अब कभी न कोई ना अब कभी न कहना वो तेरी बड़ी है गुर्जन है सिर्फ रिष्टे ही में नहीं बल्कि उन्होंने तुझे मा की तरह पाला पोसा है दुनिया चाहे जो कुछ भी कहे लेकिन तेरे मुझे इसी बात का निकलना खोर अप्राद है भाईया सब उसे दोशी ठहराती है मैं कुछ कहने ही पाती है लेकिन दुनिया की नज़र में वो कितनी ही कलंकिनी क्यों नहों उसके खिलाब मुझे कोई शिकायत नहीं लेकिन भाईय अब क्यों नहीं आती भाया आने का उपाय नहीं इसी से नहीं आती जिस हालत में वो मुझे छोड़कर चली गई अगर उसे लौटने की ज़रा भी रह मिलती वो सुरु लौटा थी आना चाहती है मगर आने ही पाती यह कैसा दंड है तुम लोग देख नहीं पाता लेकिन मैं आखे बंद करते ही सब कुछ देख बाता सब कुछ देख बंद करते ही अगर यह कुछ देख बंद करते ही क्यों? तुम जह हुआ जह हुआ है हुआ है ओजिए ओओ ढोओ पाई बॉलोग ना जन्नम्दुखी कर्मों परा आमिले जवा गुरु आमाय उपए बलो ना जन्नम्दुखी कर्मों परा आमिले जवा गुरु दुखे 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 जलो जन्नम्दुखी कर्मों परा आमिले जवा जल्दी चल बर्खा उन्हे को है बैठ थोड़ा पानी पिलाओगी इस पेड के नीचे क्यो बैठी हो? पानी पानी के दिनों में पेड के नीचे रहने से मर जाओगी मर जाओगी मरने से पहले उनसे मिलना सकूँगी तो फिर मुझे आशीरवात हो कि तुम्हारे चर्णों में सर रखकर तुम्हारी सूरत देखते देखते मेरे प्रांग निकले बोलो तुमने मुझे आशीरवात दिया अथ्या मैने तो कोई तुष नहीं कुछ तो मैं कुदी ही रहती मैं कुदी ही रहती दोल गई धरती की काया काप गया आकाश बिना दोश के सीता को जबराम दियो बनवा सुनो सीता की कहानी के वो महलों की रानी छोड़ घर बार गई बनवास किसी ने कदर न जानी सुनो सीता की कहानी के वो महलों की रानी जोड़ घर बार गई बनवास किसी ने कदर न जानी डगर डगर भटके बनवास पगपग ठोकर खाए भूकी प्यासी फिरे वबन में मन में पीर छुपाए पड़ गए छाले पाओं में दो नैन कमल मुर जाए पड़ गए छाले पाओं में दो नैन कमल मुर जाए कैसे सुने कथा ये कोई कैसे कोई सुनाए राम सिया राम सिया राम सिया राम सिया राम कैसे सुने कथा ये कोई कैसे कोई सुनाए चलक पड़े नैनन की गगरी चम चम बरसे पानी रे सुनो सी ताच कहानी के ओ महलों की रानी जोर घरवा गई दनवा किसी देखो दुनिया वालो सीता सती की प्रीत महान सती सीता की प्रीत महान जिसने दिया वनवात उसी के ही करती गुनगान कहे प्रभू से कुछ मांगू तो मांगू ये वर्दान मांगू ये वर्दान मांगू ये वर्दान अपने पती के चरनों में ही निकले मेरे प्रान राम सीया राम सीया राम सीया राम अपने पती के चरनों में ही निकले मेरे प्रान राम सीया राम सीया राम अपने पती के चरनों में ही निकले मेरे प्रान कि अधिना गाड़ी वाले, क्या तुम मुझे राजनगर ले जा सको? रहन हम राजनगर को नहीं जा रहे हैं, मगर तुम तरश ठेरो, आज मंदी का दिन है, कोई न कोई गाड़ी तुम को मिली जाएगी, चलो भाई यॉप्या कर दिनलेकर दोगएी, क्योन जुम कि वादिया जुमा ओिन मैं तुम बंदी तुम में को तुम में पी जाएगी Myb fort, कि मैन तुम में जोगएी। सुम में चलो जुमा जोगएी। करें छोपने औराय से विर्ग जाद कर दो दोब जाद का जो हो जाद कर दो अजा है संदों को जाद कर मुद। विर औराय सो बस्ते दो जाद कर दों दो не Senhor यूज शोंगर दोल्ड़ जान को दोली कि उर है किस की आवाद बहार किसी ने बहार किसी ने पुकाद तुने सुना नहीं तुम्हे आदके क्या हो गया जुनिया इसांदी बहुआ हैं बहार आएगा तो शाद मेरी फुल गी शाद मेरी फुल आवाद मेरी फिते ने जुन जुन वाद आद Фचा है ले बहार सेुक्त सकती शाद है पुएया नहीं से दुम्हे जुक्ते गीम्हे इसल बतुब्रत करना नहीं दर्चे तुम्हारा जाने यहामा हूं मर बसकता दी मिल बसो मरी जी मिले खमा दी बसकत बुलनो आज यहीं से कर रहने दी अब सुनने में मन नहीं आता भाया रमायम में तुम्हारे पराण बसके थे अब तुम्हें यह भी नहीं बाती मैंने तो पहले ही कहा था कुछ दिनों के लिए बाहर भूमाते तो मन बहल जाता हाँ, वही ठीक हो था यहां रहकर तो बिरात्सो कभी नहीं खुलाता फिस खरकी-खरकी उसकी याद दिलाती बर्खा बंद हो चुकी पुच्छा ज़र सोच भाईया, सोने सो पहले यह खिरकी बंद कर ले न कहीं रात को फिर बर्खाना आजाए हाँ? ब भाईया ऑजंवा पुलाव गल प्रयको कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो ऐखता बुशा दनुपनाव आ लिए! पिराँच्ट customs पिराँच! कलन को!! पिराँथ लौताई लौताई? पिराँح! पिराँже पिराँ! जागी मिरा मिरा जारी मिरा जी जाओ झाल झाल मेरे पुरिषा की सते हैं? मैं यही हूँ बिराज मेरे पास बैठो आज मुच्छे एक सन फ़र के ज़िए अलगा होना छो जिवाज पुछ सेंदू तो लगा दो रिष्वास करो यही कुछी दोशिया पाप नहीं किया जानता हूँ जानता हूँ मेरे पुराज कभी कोई दोशिया पाप करी नहीं करी नहीं करता अब तो मुझे इस घर से नहीं निका रोगे ना? मुझे आरा साथ नहीं बनाविराज यह सुप मारा ही करे नहीं नहीं तु मारा घर नहीं को पेरा घर हाँ हाँ पेरा पेरा घर अपने पाउने देशिया हूँ मुझे आशे आशे आठाथ हो कि जन जन मांतर तक मैं तुम ही कुपाओ रोती है कुपाँ मेरी मौत ही तुमेजे मेरी दूरबी है अधवाल का इक कैसा निया तुमेपा करें नहीं नहीं ऐसा नहीं कहते है भगवान कितने दया लुए यह मुझ से बढ़कर और कोई नहीं जाता मेरी सबसे बड़ी अच्छा मेरी प्राहन मेरी स्वामी के चर्णों में निकले भगवान ने मेरी वो अच्छा में पूजी करते है अच्छा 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 प्रिकी में जपर मालन, लखी में जपर में परें, सम्सार का गरें मग्मन, आमू एसी ही और सदा बहार फिल्में और गाने देखने के लिए आज ही डाउनलोड करें शिमारुमी और सब्सक्राइब करें क्लासिक पैक